Hello students, welcome to KRK Law Classes. मैं हूं काशिफ खान और आज हम hindu law के थर्ड लेक्चर में schools of hindu law को पढ़ेंगे। जैसे कि यहाँ पे मेनली दो स्कूल हैं hindu law के, लेकिन वो स्कूल का ओरिजिन कैसे हुआ, वो किन चीज़ों की बातें करते हैं, उनमें क्या डिफरेंसेस हैं और किस तरीके से वो hindu law के डेवलपमेंट में अपनी भूमिका निभाते हैं, इन चीज़ों को हम इस वीडियो में समझेंगे। ये वीडियो आपके आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, सो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। और अगर आप KRK Law Classes पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ वीडियो के नीचे दिए गए बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारे तरफ से अपलोड की जाने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। बात करते हैं स्कूल ऑफ hindu law की। तो जो स्कूल ऑफ hindu law है उसका सबसे मेन रीज़न है ओरिजिन का कि श्रुति और स्मृति जो है बहुत ही जटिल होती थी, उनको समझना बहुत मुश्किल होता था। तो बहुत सारे स्कॉलर ने कमेंट्री लिखी, डाइजेस्ट लिखा और जो mainly school of hindu law के डेवलपमेंट का कारण बनी, मतलब कि इसी की वजह से जो है hindu law के स्कूल का डेवलपमेंट हुआ। सो, बहुत सारी कमेंट्री थी, बहुत सारे डाइजेस्ट थी, जो इसमें से दो कमेंट्री और डाइजेस्ट जो हैं उनको प्रमुख रखा गया और इसी यही आगे जाके schools of hindu law बनी। तो उसमें जो कमेंट्री थी वो थी mitakshara और जो डाइजेस्ट थी वो थी Dayabhaga. Mitakshara का मतलब होता है एक कंसाइज वर्क। ये एक कमेंट्री है जो कि कोड ऑफ यज्ञवल्क्य पे लिखी गई है और इसको लिखने वाले हैं विज्ञानेश्वरा और इसको लिखा गया था इलेवेंथ सेंचुरी में और ये इंडिया के सारे पार्ट में प्रिवेल करती है एक्सेप्ट असम एंड बंगाल। और ये इसको कह लें तो एक तरह से सुप्रीम अथॉरिटी मानी जाती है। इसे जो है आगे जाके सब स्कूल में बांट दिया गया, मतलब कि पांच सब स्कूल इससे बने। पहला है द्रविड़ा या मद्रास जो कि साउथर्न पार्ट जो है इंडिया का उसमें प्रिवेल करता है। उसके बाद आता है महाराष्ट्र या फिर बॉम्बे जो कि जो गुजरात वाले एरियाज हैं और बॉम्बे वाले एरिया हैं वहाँ पे आता है। फिर आता है बनारस जो कि जो इंडिया के नॉर्दर्न पार्ट है वहाँ पे प्रिवेल करता है। इसके बाद आता है मिथिला जो कि इंडिया के जो नॉर्थ बिहार वाले एरिया हैं वहाँ पे प्रिवेल करता है। और फिर आता है पंजाब जो कि जो सिंध एरिया है और पंजाब का एरिया है वहाँ पे प्रिवेल करता है। अब बात करते हैं Dayabhaga की। तो Dayabhaga जो स्कूल है वो फॉलो करता है मेनली बंगाल और असम में और ये किसी भी तरीके का कोई कमेंट्री नहीं है किसी भी पर्टिकुलर कोड पे, बल्कि एक डाइजेस्ट है ऑफ ऑल कोड और ये लिखा गया है जिमुत वाहना के द्वारा ट्वेल्थ सेंचुरी में। तो जो लीडिंग स्मृतिज थी उनकी ये एक डाइजेस्ट है जो कि डील करती है पार्टीशन से और इनहेरिटेंस से। सो Dayabhaga का कोई भी सब स्कूल नहीं है mitakshara की तरह। अब आगे बात करते हैं main feature of Mitakshara school की। तो मेन फीचर में अगर हम बात करें तो सबसे पहला जो इसका फीचर है वो ये है कि इसमें जो इनहेरिटेंस होता है वो बेस्ड ऑन कंसेंगुनिटी होता है। मतलब कि जो फैमिली में नियरेस्ट ब्लड रिलेशनशिप में होगा उसको प्रॉपर्टी चली जाएगी बाय वे ऑफ कंसेंगुनिटी।
उसके साथ साथ इसमें जो सन होता है वो बाई बर्थ जो है प्रॉपर्टी में अपना राइट ले लेता है। मतलब कि अगर फादर की एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी हो या सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी हो, उसमें सन का राइट बाई बर्थ होता है। मतलब जैसे ही वो फैमिली में पैदा होगा उसका उनकी प्रॉपर्टी में राइट आ जाएगा और प्रॉपर्टी का जो डिवोल्यूशन होगा वो बाई सर्वाइवरशिप होता है। लेकिन इस चीज़ को चेंज कर दिया गया 2005 अमेंडमेंट के द्वारा और यहाँ पे सन के साथ साथ अब जो डाउटर हैं उनको भी जो है एक तरह से राइट दिया गया है बाई बर्थ। अब यहाँ पे जो कोपार्सनर की जो प्रॉपर्टी में शेयर होता है वो डेफिनेट नहीं होता है, असर्टेनेबल नहीं होता है। उनके जो शेयर है वो फ्लक्चुएट करता रहता है, क्योंकि जैसे ही किसी का बर्थ होता है तो प्रॉपर्टी का जो शेयर है वो उनके हिसाब से घटता रहता है और अगर किसी की डेथ होती है तो प्रॉपर्टी का जो है वो वहाँ पे शेयर बढ़ता रहता है। यहाँ पे जो वाइफ होती है किसी भी डिजीज कोपार्सनर की, वो अपना पार्टीशन का राइट इन्फोर्स नहीं कर सकती हैं against the brother of her husband, और वुमन जो है वो कोपार्सनर नहीं बन सकती। लेकिन जैसा कि hindu सक्सेशन अमेंडमेंट एक्ट 2005 पास हुआ और उसने वुमेन को भी यहाँ पे कोपार्सनर का राइट दिया, जिस तरीके से एक मेल को अपनी एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में होता है। अब आगे बात करें Dayabhaga स्कूल के मेन फीचर की, तो सबसे पहले इसमें जो इनहेरिटेंस होता है वो बेस्ड होता है रिलीजियस एफिकेसी, मतलब कि जो ऑफरिंग ऑफ पिंडास, जो पिंडास की कैटेगरी में आएंगे उनको जो है प्रॉपर्टी डिवॉल्यूशन में जाएगी। उसके बाद जो है यहाँ पे hindu जॉइंट फैमिली की प्रॉपर्टी जो है बाई बर्थ नहीं होती, बाई डेथ होती है। मतलब कि जब फादर की डेथ होगी तभी सन को प्रॉपर्टी वहाँ पे जाएगी। तो यहाँ पे जो system of devolution of property है वो बाई इनहेरिटेंस है, ना कि बाई सर्वाइवरशिप है, जैसा कि Mitakshara स्कूल में है। और लीगल हेयर जो सन होता है मतलब कि वो अब अपना शेयर जो है after the death of the property लेगा और ये उसका डेफिनेट शेयर होता है। सो, जितने भी भाई होंगे यहाँ पे वो एक तरह से डेफिनेट फ्रैक्शन ऑफ प्रॉपर्टी जो है में शेयर जो है इनहेरिट करेंगे, यहाँ पे उनका ऑनरशिप उनके ऊपर होगा। सो, इसलिए उनके पास ये भी राइट है कि वो अपना शेयर जो है किसी को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। विडो के पास राइट होता है हस्बैंड की प्रॉपर्टी को सक्सीड करने का और वहाँ पे वो अपने पार्टीशन भी इन्फोर्स कर सकती है अगर कोई मेल डिसेंडेंट नहीं है तो। और यहाँ पे अगर उसके हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो वो कोपार्सनर बन जाती है और वो अपने हस्बैंड के ब्रदर से जो है वहाँ पे पार्टीशन जो है वो क्लेम कर सकती है अपने शेयर के लिए। सो Students, अब समझते हैं इन दोनों जो स्कूल हैं उसमें डिफरेंस क्या है। तो जो सबसे पहला डिफरेंस है वो ये है कि जो सन का राइट होता है वो बाई बर्थ आता है एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में या फिर जो है उसके फादर की जो सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी होती है उसमें। लेकिन यहाँ जो Dayabhaga स्कूल है उसमें जो सन का राइट होता है वो एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी हो या उसके फादर की सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी हो, उसमें जो है वो हमेशा जो है उनके डेथ के बाद आता है। तो यहाँ पे फादर जो है एक तरह से एब्सोल्यूट ऑनर होते हैं जब तक उनकी लाइफ है, लेकिन Mitakshara स्कूल में फादर जो है वो एब्सोल्यूट ऑनर नहीं होते। फिर Mitakshara स्कूल में सन जो है वो कोपार्सनर बन जाता है। यहाँ पे अब सन के साथ साथ जो है वो डॉटर भी जो है वो कोपार्सनर बन गई है 2005 के अमेंडमेंट के बाद।
सो, इसलिए जो इसका राइट है वो प्रॉपर्टी में उनके जो ग्रैंडफादर हैं, उनके ग्रेटर ग्रैंडफादर हैं, उनकी प्रॉपर्टी में भी एप्लीकेबल होता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो Dayabhaga स्कूल में सन जो है वो coparcener after the death of his father बनता है, इसलिए उसका कोई भी राइट अवेलेबल नहीं होता है उसकी फादर की प्रॉपर्टी में, उसके ग्रैंडफादर की प्रॉपर्टी में और उसके ग्रेटर ग्रैंडफादर की प्रॉपर्टी में। Mitakshara स्कूल की बात करें तो यहाँ पे फादर के पास जो है रिस्ट्रिक्टेड पावर ऑफ एलिनेशन होता है, क्योंकि सन जो है वो पार्टीशन क्लेम कर सकता है। और क्योंकि एक बात यहाँ पे ये भी है कि सन जो है बाय बर्थ जो है उसमें प्रॉपर्टी में अपना राइट एक्वायर करता है, लेकिन वहीं Dayabhaga स्कूल में फादर के पास एब्सोल्यूट पावर होती है एलिनेशन की, क्योंकि सन क्लेम नहीं कर सकता पार्टीशन अगेंस्ट हर हिज फादर, क्योंकि उसका जो राइट आता है प्रॉपर्टी में वो फादर की डेथ के बाद आता है। अब यहाँ पे जो को पार्टनर होते हैं, जो जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी के जो मेंबर होते हैं, वो अपने प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं किसी भी थर्ड पर्सन को Mitakshara स्कूल में। लेकिन Dayabhaga स्कूल में क्योंकि उनका जो शेयर है वो डेफिनेट होता है और एब्सोल्यूट होता है, इसलिए वो ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपना शेयर किसी भी थर्ड पर्सन को। लास्ट जो डिफरेंस है वो ये है कि Mitakshara स्कूल में जो इनहेरिटेंस होता है वो बेस्ड ऑन कंसेंगुनिटी होता है, मतलब कि जो नियरेस्ट ब्लड रिलेशनशिप होता है वो प्रॉपर्टी में अपना राइट लेगा। लेकिन जो Dayabhaga स्कूल में होता है वो बेस्ड ऑन रिलीजियस इफिकेसी होता है, इसका मतलब कि जो पिंडास की कैटेगरी में लोग आएंगे उनको प्रॉपर्टी डिवोल्यूशन में जाएगी। सो Students, ये थी आज की हमारी वीडियो। आई होप इस टॉपिक से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको क्लियर हो गई होगी। फिर भी कोई डाउट है तो आप हमें comment बॉक्स में बता सकते हैं, हम आपके डाउट को क्लियर करने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, कीप रीडिंग।